Hello everyone, JAI BHOLENATH। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज हम जो रीडिंग करने जा रहे हैं वो देखेंगे कि इस full moon पे, ठीक है, आपके पर्सन की क्या एनर्जीज है, क्या फीलिंग्स है। ठीक है, full moon का जो दिन होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। चाहे आप कोई हीलिंग करवाओ, मैनिफेस्ट करवाओ, रीडिंग करवाओ, स्पेल करवाओ, सबका इफेक्ट डबल हो जाता है। इवन हर इंसान के इमोशंस के ऊपर भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है full moon, तो इमोशन भी इंसान के बदलते हैं, तो इसीलिए full moon न्यू मून इतने इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आज के दिन आप कोई भी स्पेल अगर चाहो तो करवा सकते हो करियर, लव, हेल्थ के लिए। स्पेल के लिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो मेरे इंस्टा पे। वैसे ये एक जनरल रीडिंग है और टाइमलेस रीडिंग है, ठीक है, तो इसको आप कभी भी देख सकते हो। जिस दिन आप इस वीडियो के ऊपर क्लिक करोगे, इसका मतलब ये है कि यूनिवर्स उस दिन कुछ ना कुछ इस वीडियो के थ्रू आपको मैसेज देना चाहती है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। एंजल्स प्लीज हमें बताएं, ये पर्सन जो है full moon है तो इस वक्त क्या स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स है उनकी। ओके, सबसे पहला कार्ड हमारे पास है king of pentacles, Capricorn, Taurus and Virgo. आपके पर्सन सिक्योरिटी को बहुत इंपॉर्टेंट देंगे, ठीक है। उनके लिए रिलेशनशिप आपके साथ टाइम पास नहीं है, अभी तो इस वक्त तो नहीं है। वो ना ही और आपके साथ टाइम पास करके आपका दिल दुखाना चाहते हैं, ना ही और आपको तकलीफ देना चाहते हैं। ये सोच रहे हैं कि <clears throat> ये इतने सीरियस हो गए हैं कि इनके लिए आपके साथ एक स्टेबल रिलेशनशिप ये बनाना चाहते हैं, ना कि ऑन एंड ऑफ सिचुएशन चाहते हैं, ना कि नो कॉन्टैक्ट चाहते हैं। ये चाहते हैं एक स्टेबल स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप। एंड ये पर्सन आई थिंक मुझे लगता है कि अगर आप दोनों के रिश्ते में फाइनेंशियली कुछ इशू चल रहा है तो ये पर्सन उस चीज़ के ऊपर भी काम कर रहे हैं, या फिर कोई इशू अगर चल रहा है ना आप दोनों के बीच में इन जनरल, तो वो उस इशू के ऊपर काम कर रहे हैं, जैसे वो इशू जो है वो सॉल्व हो जाए और आप दोनों के बीच में चीज़ें जो है वो बेहतर हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है द हेरोफेंट। ओके, देखो विद this hierophant यहाँ पर मुझे ऐसे दिख रही है कि आपके जो पार्टनर हैं आपको बहुत ज़्यादा प्यार करने के लिए रेडी हैं, रेडी टू लव, ठीक है। अगर आ, सिर्फ प्यार नहीं, आप अगर कोई बात उनको बोलते थे वो नहीं मानते थे आपकी बात को, आप उनको कमिटमेंट मांगते थे, वो कमिटमेंट नहीं देते थे, या फिर वो ऑन एंड ऑफ करते थे। आपने उनको क्लियरली बोला है कि रहो तो रहना है तो रहो, अदरवाइज ऑन एंड ऑफ मेरे साथ मत करो। तो कहीं ना कहीं आपके जो पार्टनर हैं रेडी है, आप जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस आपके थे, जिस तरीके से आप चीज़ें स्टेबल चीज़ें चाहते थे, उस तरीके से काम करने को चीज़ें के लिए, चीज़ों के लिए ये पर्सन अभी रेडी हैं। प्लस इन्होंने अपनी गलतियों से काफ़ी कुछ सीखा है, ठीक है, गलतियों से सीखा है मतलब इन्होंने जो जो गलती किया है उसका ज़रूर एक इफेक्ट उनके ऊपर पड़ा है, वो भुगत चुके हैं, कर्मा उनको मिल चुका है। तो डेफिनेटली ये जो पर्सन है, क्योंकि उनको कर्मा मिला है तो ये चीज़ें समझने लगे हैं कि मुझे गलत नहीं करना चाहिए, तो ये लर्न भी कर चुके हैं चीज़ें और लव करने के लिए भी रेडी हैं। और ख़ास करके ये पर्सन आपसे कुछ गुड क्वालिटीज़ इन्होंने लिया है, आपकी कुछ ऐसी बहुत अच्छी क्वालिटीज़ होंगे जो आपको यूनिक बनाता है उनके नज़र में, तो आपकी कुछ क्वालिटीज़ भी उन्होंने लिया है आपसे या फिर सीखा है आपसे जो अपने लाइफ में भी वो अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है nine of sword, Gemini, Aquarius and Libra. देखो आपके आपके पर्सन और आपके बीच में अगर कोई ट्रस्ट इशू थी, आ, वो आपको बहुत शक करते थे या फिर आप उनको बहुत शक करते थे, अगर आप उनको बहुत ज़्यादा शक करते थे कि तुम किसी और के साथ बात कर रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, तो आपके जो पार्टनर है वो उस बात को लेके परेशान है कि आप क्यों उनके ऊपर इतना शक कर रहे हो, वो चीज़ की वजह से वो गुस्सा हो सकते हैं। बाकी अगर वो आपके ऊपर शक कर रहे थे तो उनको गिल्ट फील हो रहा है, ठीक है, उनको समझ आ गया है कि वो गलत थे, उन्होंने गलत किया है आपके साथ, बहुत परेशान होते हैं उस चीज़ की वजह से, क्यों खामखा उन्होंने आपके ऊपर you know शक किया या फिर कुछ किया। और यहाँ पर मुझे ऐसे लग रही है कि ये पर्सन आप दोनों के बीच में जो सीन है इस वक्त, बात नहीं हो रहा है, लड़ाई झगड़ा है, इशू है, जो कुछ भी है, ये पर्सन ट्रस्ट करते हैं कि हर रिलेशनशिप को ऐसे थोड़े टाइम में, ऐसे थोड़े you know मुश्किल टाइम में गुजरना ही पड़ता है। और आप दोनों के रिलेशनशिप का ये जो है मुश्किल टाइम है, समय आते आते चीज़ें सही हो जाएगी, आप दोनों का रिश्ता सही हो जाएगा। अभी गलत है बट आगे जाकर आप दोनों का रिश्ता जो है वो सही हो जाएगा, ठीक है। और इनको पूरी तरीके से ट्रस्ट ये भी है कि आप इनके लिए इस तरीके से ही वेट करोगे जैसे आप हमेशा करते हो, उनको उसी तरीके से माफ भी कर दोगे। और प्रेजेंट मोमेंट पे ये पर्सन आपको बोलना चाहते हैं कि मुझे तुम्हारे ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है और I know कि तुम मेरा ट्रस्ट कभी तोड़ोगे नहीं, ठीक है। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अगर ये पर्सन प्रैक्टिकल बहुत ज़्यादा चीज़ों को सोच रहे हैं तभी उनको चीज़ें समझ आ रही है, ठीक है। जैसे कि कोई बात आप समझाने की कोशिश करो और ये पर्सन अंधे होते हैं, समझते नहीं हैं, चाहे आपके प्यार को चाहे हो वो देख नहीं पाते हैं या फिर आपके इमोशंस को देख नहीं पाते हैं, बट अब जब वो बिल्कुल प्रैक्टिकल वे में चीज़ों को सोच रहे हैं तो उनको समझ आ रहा है कि यस चीज़ें क्या सही है। आप जो भी बोल रहे थे वो बहुत हद तक सही बात आप बोल रहे थे, उनकी ये गलती थी कि वो नहीं समझ पाए, ठीक है। गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ओके। और चलिए देखते हैं ये पर्सन क्या सोच रहे हैं आपके लिए। टू ऑफ पेंटिकल्स, ओके। <clears throat> देखो यहाँ पर मुझे ऐसी दिख रही है कि आपके पर्सन, कोई थर्ड पार्टी अगर है तो आपके पर्सन आप दोनों में से किसको चूज करेंगे, थोड़ा सा ये उस चीज के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। Third party in the sense कि कोई भी हो सकता है, काम हो सकता है, फैमिली हो सकती है, या फिर प्रॉपर कोई लड़का लड़की, हस्बैंड वाइफ, इस तरीके से थर्ड पार्टी भी हो सकती है, ठीक है। बट आपके पर्सन जिस भी अदर चीज में अपनी एनर्जी इन्वेस्ट कर रहे थे, अपना माइंड इन्वेस्ट कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं उनको अभी ऐसा है कि वो डिसीजन लेना चाहते हैं, ठीक है। बेस्ट अच्छा डिसीजन वो लेना चाहते हैं जिससे आप दोनों का जो रिश्ता है वो स्टेबल हो जाए, ठीक है। अनस्टेबल रिलेशनशिप ये नहीं चाहते हैं, क्योंकि इस रिलेशनशिप की वजह से उनके लाइफ में भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ा है, उनके लाइफ भी बहुत अप्स एंड डाउन्स उन्होंने फेस किया है, क्योंकि यहाँ पर मूड खराब हुआ है तो उनकी जनरल लाइफ, करियर हो गया, थर्ड पार्टी के साथ हो गया, वहां पर भी चीज़ें प्रॉब्लम होती है, क्योंकि इस, इस रिलेशनशिप की बातें उनके दिमाग में होती हैं, वो परेशान होते हैं और चीज़ें जो है वो वहां भी इफेक्ट डालती है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन वो सारी इफेक्ट वो नहीं चाहते उनके लाइफ में आए और आपको लेके वो एक बेस्ट डिसीजन लेना चाहते हैं, एक ऐसा डिसीजन लेना चाहते हैं जिससे आपका रिलेशनशिप भी बैलेंस हो और चीज़ें रीयूनियन तक भी जाए, ठीक है। और यहाँ पर ऐसे दिख रही है कि आपके पार्टनर अगर ना बहुत गुस्से वाले हैं या फिर बहुत चिड़चिड़े पर्सन है, आप जो भी उनको बोलते होंगे बहुत गुस्सा होते होंगे, चिड़चिड़े होते होंगे, तो यहाँ पर चीज़ें ऐसी है कि ये बहुत खुद को शांत करने की कोशिश कर रहे हैं, खुद को बहुत मैच्योर करने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे क्या होगा कि क्योंकि जब इंसान शांत दिमाग से कोई डिसीजन लेता है ना तो वो सही डिसीजन लेता है, गुस्से में जब कुछ लेता है तो वो गलत लेता है। तो उनको पता है आज तक वो अग्रेसिवली उन्होंने जो भी डिसीजंस लिए हैं वो काफ़ी गलत गई है, तो अभी उनको जो भी करना है इस रिश्ते में उनको बहुत काम और अच्छी तरीके से उनको रिलेशनशिप को जो है हैंडल करनी है। तो ये खुद को भी एक तरीके से शांत करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ये आपके लिए, आपके साथ जो भी डिसीजन ले वो सही डिसीजन ले, ना कि आपको वो चीज़ और हर्ट करे, ठीक है।
नेक्स्ट हमारे पास क्या है, सेवन ऑफ स्वॉर्ड, ठीक है। देखिए आपके पर्सन बहुत ज़्यादा रिग्रेट उनको है, ठीक है, क्योंकि उन्होंने आपकी वैल्यू नहीं किया है आज तक। जब तक आप उनके लाइफ में थे उन्होंने बहुत ही ज़्यादा वैल्यू आपका नहीं किया है, ठीक है। और क्योंकि वो वैल्यू नहीं किया है, उस चीज़ का लेसन उनको मिला है, वो चीज़ वो समझ चुके हैं और अभी वो आपकी वैल्यू करना चाहते हैं, ठीक है। उन्होंने अगर you know आप अगर उनको मिल गए थे, उन्होंने आपको टेकन फॉर ग्रांटेड लिया था कि आप तो हो, कहीं तो जाने वाले हो नहीं, तो ये बात उनको अभी समझ आ रहा है कि मैंने बहुत ही ज़्यादा गलत ये बात सोची है या फिर सोचा है, क्योंकि मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए था। कोई इंसान हमेशा लाइफ में नहीं रहता है, हम अगर उसकी वैल्यू नहीं करेंगे आज नहीं तो कल वो चला जाएगा या फिर चली जाएगी। शायद आपकी तरफ से ऐसी बिहेवियर उन्होंने देखा है, आप जानने की कोशिश कर रहे हो, उनको भूलने की कोशिश कर रहे हो, दूर रहने की कोशिश कर रहे हो या फिर चुप रहने की कोशिश कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं इस पर्सन को लगता है कि मेरी, मैंने वैल्यू नहीं किया, इसीलिए आप अभी उनसे दूर जा रहे हो और अभी वो आपका केयर करना चाहते हैं। अगर आपकी कोई हेल्थ प्रॉब्लम है और उनको पता है कि आपकी हेल्थ प्रॉब्लम है, तो वो उस बात को लेके भी जानना चाहते हैं या आपको पूछना चाहते हैं कि आप इस वक्त कैसे हो, आपकी हेल्थ इस वक्त कैसी है, you know, सारी चीज़ें आपके बारे में वो जानना चाहते हैं। ओवरऑली मैं यहाँ पर ऐसी दिख रही हूँ कि uh, आपके जो पर्सन है वो प्रैक्टिकल वर्ल्ड में जीना चाहते हैं, वो कोई ख्वाबों की दुनिया में नहीं जीना चाहते जहाँ पर एक इंसान किसी को छोड़ रहा है और दूसरे इंसान उसके पीछे भाग रहा है। ये कुछ दिन तक होता है, बहुत लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होता है। और वो प्रैक्टिकली अभी सोच रहे हैं कि आप ऐसा नहीं करने वाले हो। एक पॉइंट ऑफ टाइम पर कोई भी इंसान इतना एग्जॉस्ट हो जाता है कि वो ऐसा सोच रहा है कि मुझे और नहीं भागना है तुम्हारे पीछे। तो शायद आपकी एनर्जी वो फील कर पा रहे हैं कि आप धीरे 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 ऐसा हो रहे हो या फिर आप ऐसा हो जाओगे। तो ये पर्सन अभी से डरने लगे हैं, क्या पता उन्होंने जिस तरीके से आपकी वैल्यू नहीं की, शायद कुछ दिन के बाद आप उनकी वैल्यू नहीं करोगे, ठीक है ना। तो इस वजह से ये पर्सन जो है कहीं ना कहीं आपको केयर करना चाहते हैं, आपसे पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि लाइक तुम्हें कहीं बहुत तो तकलीफ नहीं हुई, हालांकि आपको हुई है, बट ये वो ज्यादा आपसे जानना चाहते हैं, ठीक है। अहमियत जो होती है ना, एक वर्ड होती है अहमियत, आपकी अहमियत इनको पता चली है, ठीक है।
ओके, नेक्स्ट हमारे पास है किंग ऑफ पेंटिकल्स। वहां पर था knight of pentacles and that is king of pentacles. देखिए यहां पर मुझे ऐसे दिख रही है कि ये पर्सन एक जिद में आ गए हैं कि आपके लाइफ में इनको जगह चाहिए ही चाहिए, अपना पहले जैसा जगह चाहिए, ठीक है। आप अगर ऐसा अभी सोच रहे हो कि ना ही मैं तुम्हें कभी इम्पोर्टेंस दूंगा या फिर दूंगी और ना ही तुमसे कोई बात शेयर करूंगा शेयर करूंगी क्योंकि तुम तो कुछ समझे नहीं, तो आप अगर एक जिद पे आ गए हो और इनको ये चीज पता है या फिर ये खुद ही आपको इम्पोर्टेंस नहीं दे पा रहे थे, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आ, ये पर्सन अभी आपके लाइफ में एक उनका एक खुद का बहुत एक स्ट्रॉन्ग जगह बनाना चाहते हैं, ठीक है। इवन इस रिलेशनशिप को वो इतना स्ट्रांग बनाना चाहते हैं जिससे सब लोग बोलेंगे कि सच में हमने इन जैसा रिलेशनशिप नहीं देखा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपके पर्सन जिद में आ गए हैं, बस मुझे चाहिए तुम तो चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास है एट ऑफ स्वॉर्ड। देखो आपके पर्सन उनके अंदर जितनी भी वो था ना कि चीजों को नहीं समझ पा रहे थे, आप जितना भी समझाओ वो नहीं समझ रहे थे, एक एक फॉल्स ईगो था उनके अंदर कि आ, मेरा तो ये एक फॉल्स ईगो है, मैं तो ईगो में ही रहूंगा या फिर ईगो में ही रहूंगी। तो वो सारी चीजें जो है वो सारी चीजों से आपके पर्सन अभी रिलीज हो रहे हैं, ठीक है। जो उन्होंने खुद सोच रखा था कि उनको ऐसा ही करना है, वो ऐसा ही सोचते हैं, उनके लिए वैसी चीज ही सही है, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपके पार्टनर वो सारी चीज समझ चुके हैं कि वो कितने हद तक गलत थे और उन वो नो सेल्फ बिलीव जो होता है कि मैंने जो बोला है वो सही है, अच्छा है, उस चीज से ये पर्सन निकलना चाहते हैं। उनको पता है कि लाइक हाँ गलती तो उनसे हो गई है, बहुत स्ट्रांग वाली, <clears throat> जो भी जिस चीज से बंधे हुए थे उस चीज से निकलना चाहते हैं, ठीक है। टेन ऑफ स्वॉर्ड, <clears throat> देखो ये पर्सन अभी ट्रूथ देखना इनके सामने स्टार्ट हुआ है, ठीक है। आपको लेके ट्रूथ, हर चीज जो दिखती है एंड हो रही है ना, वो चीज हमेशा एंडिंग नहीं होती है, चीजों के ऊपर भी बहुत कुछ होता है। तो आपका रिलेशनशिप आपको अगर एंड फील हो रहा है ना, दैट इज नॉट एंड. आपका रिलेशनशिप में कुछ ट्रूथ ऐसे भी हैं जो बाहर निकल के आनी है, आपके पार्टनर को समझ नहीं आता तो उनको समझनी है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है एंडिंग यहाँ पर नहीं हुई है, तकलीफ हुई है डेफिनेटली, बट ये तकलीफ का जो टाइम है वो खत्म हो रहा है आपके रिश्ते में, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है द हैंग्ड मैन। देखो आपके जो पर्सन है कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अभी भी वो आपसे मूव ऑन नहीं किए हैं। आपको फील होता है अगर वो पूरी तरीके से मूव ऑन कर चुके हैं, उनको बिल्कुल आपकी याद नहीं आती, तो आप गलत हो। अभी भी उन्होंने मूव ऑन नहीं किया है, स्टिल वो आपको बहुत याद करते हैं और जूझते हैं परेशानियों से, क्योंकि वो आपको याद तो करते हैं बट आपकी तरफ एक्शन नहीं ले पाते हैं। तो उसी तरीके से परेशानियों में बहुत ज़्यादा जूझते हैं और बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और बहुत ज़्यादा टेंस्ड होते हैं, क्योंकि क्या है ना निकल पा रहे हैं ना रुक पा रहे हैं, स्टक होके रह गए हैं अपने लाइफ में, ठीक है। तो क्योंकि वो स्टक होके रह गए हैं तो इसीलिए बहुत परेशान है। बट येस, इन्होंने मूव ऑन नहीं किया है आपसे। आगे ये पर्सन क्या करेंगे एक बार देख लेते हैं। आगे two of cups, wow, soulmate energy, बहुत अच्छी बात है, बहुत ही ब्यूटीफुल सा कार्ड है। देखो ये जो है सोलमेट का कार्ड है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस एनर्जी है यहाँ पर। एंड uh, आपके जो पर्सन है अगर वो नहीं समझ पा रहे थे कि आप दोनों का वो एक सोलमेट कनेक्शन है, सोल टू सोल कनेक्शन है, आप दोनों कुछ भी होकर आप दोनों का रिश्ता टूटेगा नहीं, तो आगे वो चीज सारे वो चीजें समझेंगे, ठीक है। आप जिस चीज की वर्दी हो ना, डीपेस्ट लव की, बहुत प्यार की अगर आप वर्दी हो हो जहां पर मुझे दिखता है, आपके पर्सन बिल्कुल बिल्कुल आने वाले वक्त में आपको वो देंगे, आपको वो अटेंशन भी देंगे, आपको वो प्यार भी देंगे और पूरी तरीके से आपको वो रिस्पेक्ट भी देंगे। उनके तरफ से आपको सब कुछ मिलेगा, ठीक है। आने वाले वक्त में रेडी हो जाओ उनसे लव रिसीव करने के लिए। नेक्स्ट हमारे पास है नाइन ऑफ कप्स। वाओ, आज full moon है, मैं चाहूंगी आप कोई विश मांगो जैसा वो पूरा हो गया है, ठीक है। फ्यूचर टेंस में मांगो क्योंकि नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है। आपको पांच सेकंड दे रही हूं मैं, आंख बंद करके फ्यूचर टेंस में कोई विश मांगो। आप मांग लिया? ओके। आपकी ये जो विश है वो बिल्कुल फुलफिल होगी क्योंकि यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है। आने वाले वक्त में आपके पार्टनर को लेके आपकी जो भी इमोशंस है ये पार्टनर फुलफिल करेंगे आपके लिए, ठीक है। ये पार्टनर ओपनली अपनी फीलिंग्स को शेयर करेंगे, ओपनली ये आपको दिखाएंगे कि ये आपको कितना याद करते थे, कितना मिस करते थे। जैसा होता है ना कि दिल खोल के रख देंगे आपके सामने आने वाले वक्त में ये पर्सन, ठीक है। तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है कि ये कुछ नहीं करेंगे, दिल खोल के रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है knight of wands, beautiful, that is the card of action. तो ये पर्सन डिसीजन ले रहे हैं अभी और आने वाले टाइम में इस डिसीजंस के ऊपर वो काम करेंगे और विदाउट एनी प्रेशर कोई उनको कुछ भी बोले वो आपकी लाइफ में वापस जरूर आएंगे। कोई उनको चाहे रोकने की कोशिश करे, <clears throat> ओके, रोकने की कोशिश करे, टोकने की कोशिश करे, या फिर कोई उनको कुछ बोलने की कोशिश करे, उनको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। ये आएंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी लाइफ में वापस आएंगे। हाँ, हो सकता है ऑन एंड ऑफ सिचुएशन करे आपके साथ आके, बट आएंगे जरूर, ठीक है। हम्म, चलो अभी देखते हैं और मोनोलॉजी के डेक से, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है मून एनर्जी के साथ कनेक्ट होके। ओके, ग्यारह दिन, बारह दिन, इलेवन ट्वेल्व डेज और इलेवन ट्वेल्व आवर्स के अंदर, या फिर वीक, एक डेढ़ महीना जिसको बोलते हैं, उस टाइम में ये पर्सन एक्शन लेंगे आपकी तरफ। जहां पर भी है, जो भी कर रहे हैं, आपके ऊपर बहुत नजर है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है nothing is yet set in stone, mutable moon. आपको अगर लगता है कि आपके जो रिलेशनशिप है ना वो बस किस्मत में नहीं है, आ, कभी भी रीयूनियन नहीं होगा, या फिर जो भी आप सिचुएशन आपका चल रहा है, ये पर्सन थर्ड पार्टी के साथ है, आपको लगता है वो थर्ड पार्टी के साथ ही रहेंगे, आपकी लाइफ में नहीं लौटेंगे, गलत। आप जो भी चीजें सोच रहे हो वो सब गलत होगा। एक पॉजिटिव चेंज यहाँ पर आएगी, क्योंकि मुझे यहाँ पर चीजें चेंज होती हुई दिख रही है, ठीक है। आप जो सोच रहे हो ना, पॉजिटिव सोचा करो। नेक्स्ट हमारे पास है your hard work is paying off. देखो, आपने जिस तरीके से अपनी एनर्जी को इस रिलेशनशिप में इन्वेस्ट किया है, जितना इंतजार किया है, जितना प्यार किया है, जितना उनको समझाने की कोशिश किया है, आपने जितना कुछ किया है इस रिश्ते में, वो सब आपको मिलेगा, ठीक है, इस पर्सन की तरफ से ही मिलेगा। ये full moon से लेकर न्यू मून तक साइकिल चल रहा है। इस पंद्रह दिन के अंदर आपको डेफिनेटली वो चीज मिलेगी जिस चीज के आप हकदार हो, जिस चीज के लिए आपने मेहनत किया है, ठीक है। नेक्स्ट है bring love into the situation. आप और आपके जो पार्टनर है, इस सिचुएशन में आप तो लव लाने के लिए रेडी हो, आपके पार्टनर जो है वो इस सिचुएशन में लव लाएंगे। आपको यकीन नहीं होगा, वो प्यार करेंगे आपको, ठीक है, क्योंकि किस्मत कब पलटती है किसी को नहीं पता होता है। अगर आप दोनों के बीच में बहुत लड़ाई झगड़ा है तो मैं एक चीज बोलूंगी, एक टाइम के लिए लड़ाई झगड़ा पांच दिन दस दिन के लिए, कम से कम अभी पंद्रह दिन के लिए साइड करो, एडजस्ट करने की कोशिश करो। एडजस्ट करोगे तो चीजें बेहतर होगी। ट्राई तो करो एडजस्ट करके क्या होता है, ठीक है। अब आपके लिए क्या कार्ड आ रहे हैं एक बार मैं देख लेती हूँ।
Your dreams need a practical plan. Yes, आप जिस भी चीज़ के लिए ड्रीम कर रहे हो, चाहे रिलेशनशिप हो, करियर हो, हेल्थ हो, आ, उसके लिए काम करना पड़ता है। सिर्फ ख्वाब देख के बैठने से कुछ नहीं होता है, ख्वाब देख के उसके ऊपर काम करना पड़ता है। रिलेशनशिप हो गया, एडजस्टमेंट करना पड़ता है, कॉन्स्टेंटली पर्सन के पीछे रहना पड़ता है। करियर हो गया, उस चीज़ के लिए हार्डवर्क करना पड़ता है। तो आप जो भी ड्रीम देख रहे हो ना और सोच रहे हो कि मैं सिर्फ मैनिफेस्ट करके उसे हासिल कर लूंगी, मैनिफेस्टेशन के साथ साथ प्रैक्टिकल वर्ल्ड में भी आपको उसके ऊपर फोकस करना है, काम करना है, तभी जाके आपके लिए वो चीज़ होगी, ठीक है। क्योंकि जहां पर आप काम नहीं करोगे वहां पर कभी भी ना मैनिफेस्ट काम करेगा, ना स्विच वर्ड काम करेगा, ना हीलिंग काम करेगा। आप करते रहोगे चीजें साइड बाय साइड, ये रेमेडी करते रहोगे, सब कुछ सब हो जाएगा, ठीक है। तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई। मिलते हैं अगले रीडिंग पर, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye guys.